केम छो बता मजामाने आजे आपड़े तोरण आठमा विग्णान विशैनी अंदर चेप्टर बार खर्षन के जेमा आगड़ अपियास करीशू गया लेक्चेर मां में तमने आमों केमसी की सोल करवा माटे आपे लाहा था तेना जवाब मेडवी लए प्रथम प्रश्ण के नीचे नामा थी कईू विधान गर्षन बढ़ माटे साचू न थी तो तेमा आउसे जवाब D गर्षन हमेसा हानी कारक छे आपने अगला लेक्चेर नी अंदर जोई होतू ये गर्षन मात्रा हानी कारक पन नथी होतू फाइदा कारक पन होई छे अने घर्षन ना कारने तमे बोडू पर लखी शको छो पेंसिल वडे लखी सको छो चाली सको छो आउं फाइदा कारक छे हमेसा हानी कारक होतू न थी होला अहीं आ विधान खोटू छे त्यार पछी नोव प्रषन के नीचे ना माती कैजू विधान कोटू छे फरी अहीं आ वसे आंसर बी सरक्तु घर्षन ए लोटन घर्षन करता ओचु छे एही तमने ख्यालत छे के सरक्तु घर्षण लोटन घर्षण करता वधू हुए छे आपने तेना घणा बदा एक्जाम्पलों जो यह आता त्यार पछी नोव प्रश्णा के घर्षण वधारवा माटे सू जरूरी छे तो आंसर आवसे C सपाटी ने खर्बचडी बनावी जूहिए यहले के जो सपाटी खर्बचडी हसे तो घर्षण छे ते वधी जासे त्यार पछी नोव प्रश्णा के नीचे नामाधी कोनी असर तरल घर्षण पर थती न थी तो आंसर आवसे माँ A वस्तुनू दढ बाकी वस्तुनू आकार वेगने जात के जे तरल घर्षण पर असर करे छे परंदू दढ छे ते असर करतू नथी त्यार पछी नोव प्रश्णा के तरल दवारा वस्तुनी गती ने अउरोत्ता बढ ने खाली जग्या कहे छे तेमा आंसराव से ए घषडाओ एलेके जहने आपने ड्रेग कहिए छी एलेके तरल द्वारा वस्तुनी गतिने अउरोता बढ़ने घषडाओ एलेके ड्रेग कहे छे त्यार पछी अहीं तमने एक छोड़कु आपेलोतु सोल करवा माटे तेना पन जवाब मेडवी लईए जे मा प्रथम विभाग एनी अंदर तो एके घर्षण नू कारण तो घर्षण नू कारण सुछे जे मा अंसरावसे D सपाटियोनू अनियमित्ता नू जोड़ाण अबे अनियमित्ता नू जोड़ाण एटले के जिमा खाडाओ अने टेकराओ छे ते एक बीजामा भराई जता होई छे जेने आपने जोड़ाण कहिये छिये तो आप्रकारे घर्षण नू कारण छे ते सपाटियोनू अनियमित्ता नू जोड़ाण छे त्यार पची सुनिया घर्षण तो ते माज आँसर आउसे ए शक्य नथी यह लेके घर्षण रहित सपाटी सक्य छेज नई गम्मे तेटली लिसी सपाटी होई छता पन तेमा थोड़ू घणू तो घर्षण लागे छे लेके घर्षण रहित लेके सुनिया घर्षण सक्य होई ते उबनसे नई त्यार पच तरल वडे लागतू घर्षण घटाडे छे जे मा धारा रेखी कोने केवामा आवे छे तो के मा छलियो औने पक्षियो ना जे आकार छे के जेने धारा रेखी आकार केवामा आवे छे औने जेना कारने वीमान होडियो तेना आकारो छे ते आप्रकारे धारा रेखी बनावा आवेला छे अन्य जेनाकार ने तरल येले के जे पदार्थो वही शके छे तेनी अंदर लगतु घर्षन छे ते आ आकार नालिधे घटी जाई छे त्यार पछी बोल बेरिंग तेब कईया प्रकारनु घर्षन छे तो तेमा आउसे आंसर सी लोटन घर्षन ले बोल बेरिंग ते लोटर घर्षण तेनू प्रकार छे त्यार पच्छी तमने याँ पेलू सरस्मजानू एक उखाणू जेनो तमने जवाब सोथा माटे कीदो तो तो बधाने तमने आनो उखाणानो उकेल मडी गयाने जेनो जवाब सोवावसे तो के घर्षण त्यार पचि आगर स्वाध्याई मा प्रश्न त्रण जेमा कहलू छे के आलिधा पोतानी रमक्रानी कार ने आरसना सुका भोई तड़िया पर आरसना भीना भोई तड़िया पर त्यार पचि पोई तड़िया पर बीछावेला समाचार पत्र अने टुबाल पर चलावे छे तो कार पर जुदी जुदी सपाटी द्वारा लागता घर्शन बड़नो चड़तो क्रम कई ओशे तो आनी अंदर सव प्रथम लीसी सपाटी कई असे तो के आरसनू भीनू भोई तड़ियू तो आरसनू भीनू भोई तड़ियू छे जे सव थी लीसी सपाटी असे पछी तेना थी आगड तो के आरसनू सुकू भोई तड़ियू के जेमा थोडूक घर्शन बड़ वधारे असे ત્યારપછી સમાચાર પત્ર અને ત્યારપછી આવશે તેનાથી સોથી વધારે ઘારહષણ सेमा लाग से तो के 2 आल मा, तो तमने कोई आओ ऐं ओप्षन जुहा मडरे छे के जह मा आरसनू भुहितर्यू, त्यार पछी सुखू, भुहितर्यू, त्यार पछी समाचार पत्र उने त्यार पछी 2 आल, तो अहीं आउसे जवाब A, के झेनी अंदर, आलीदा छे, ते पतानी रमकडानी कारचे आ चार जुदा-जुदा स्थर उपर चलावे छे तो जेमा सवती बधारे तेनी जड़ब गती छे ते विनाद भोहितडिया मा थासे तेर पची सुका भोहितडिया नियंद तेनी गती धिमी पड़ी जासे तियार पची समाचार पतर अमाने साओ गथी गती सेमा करचे टूबाल मा केमके टूबालनी अंदर देने साओती वद्धारे गर्शन बढ़ छे ते लाकसे जीना काने गती दिमी पड़ी जसे त्यार पछी ना प्रश्णों ना जवाब विद्यार्थी मित्रों तमे तमारी बुखनी अंदर पेनलेईने बेसी जजो अने तेमा तमारे आ जवाब छे ते नोंध ता जजो त्यार पछी स्वाध्धे नो प्रश्ण चो थो के थारो के तमे लखवाना डेस्क ने थोड़ू नमा आओ छो अने तेना पर मुकेलू कोई पुस्तक नीचे तरप सरकवानू सरू करे छे तो तेना पर लागता घर्शन बढ़नी दिसा दर्शाओ तो अही तमे आकरूती मा जोई शको छो के जहरे तमे तमारू लखवानू डेस्क थोड़ू नमा ओ छो तेरे पुस्तक छे नीचे नीचे नी तरप गती करवा लाग से परन्तु अही तमने घर्शन बढ़नी दिसा पूछेली छे तो एक रिते कई शकाई के घर्श पुस्तक छे दिसामा गती करी रही होए तेनी विरुद दिसामा छे घर्शन बढ़ लागे छे परन्तु घर्शन बढ़ छे ते धाल नी सपाटीने समांतर लेके उपर नी तरप छे लेके बीजा सब्दों मा आपडेम कई अज सके के ते तेनी विरुद दिसामा छे तो आम तो पुस्तक छे ते नमेला डेस्क पर नीचेनी तरप सरके छे तेथी तेना उपर लागतु घर्शन बढ़ धाल नी सपाटीने समांतर उपर नी तरप छे एटले के पुस्तक नी गतीनी दिसानी विरुद दिसामा गर्शन बढ़ लागे छे त्यार पछीनों प्रशन के तमे साबूना पाणी थी भरेली बालडी आकस में तिरी ते आरसना भोई तड़िया पर धोड़ो छो तो आ भीना भोई तड़िया पर तमारा माटे चालू सरडसे के मुस्केल सामाते अमना जापणे चर्चा करी के जो भोई तड़ियू भीनू होई तो तेमा घशन बढ़ छे ते घटी जाए छे तो अहीं तो साबूनू पाणी छे के जेना वड़े भीनू थेलू आ भोई तड़ियू छे ते तेना पर चालू मुस्केल बनी जशे सामाते मुस्केल बनी जशे केमके साबूनू पाणी छे ते आप्रकार नी आरसनी सपाटी छे जैने वधू लिशी बनावी दे छे अने वधू लिशी बनी जवाना कारणे आरसनी सपाटी उपर जे खर्षन लाग तो तुते खर्षन सुथासे तो के घटी जशे अने आपना जे पक छे ते आरस साथे योगिय पकड जार्वी शकता नथी एडले के तेनू जोडान थाई शकतू नथी अने जेना कारणे लपसी पड़ाई छे आम साबुनो पाणी जो भोई तड़िया उपर ढोड़ाई जाए तो तेनी सपाटी लिसी थाई जाई छे अने जेना कारणे तेनू कर्षन बड़ घटी जवाना कारणे लपसी पड़ादू वोई छे कारण के आपना जे पक छे तेनी पकड एटले के जेनू जोडान छे त जरी शकातू होतू नथी थाई शकतू नथी त्यार पची प्रश्ण नंबर छो के रमत वीरो खिलियो वाडा बूट केम पहरे छे समझाओ तो के खिलियो वाडा बूट पहर वाथी जमिन साथेनी बूट नी पकड मजबूत थे जाई छे एटले के बूट आने जमिन वचे बड वदी जाई छे लगे ज्यारे रमत वीरो खे ते दोडता होई छे त्यारे आपडे वाद करिये तो ते लपशी ना पड़े जे ना काने ते ओना खास प्रकार ना बूट बनावा मा आवेला होई छे जे खिलियो वाडा होई छे छे ना काने ते ओना लपशी पड़ता होता नथी एले के तेनी जमिन साथे नूँचे घर्षन बड़ छे ते सुथाई चातूए छे तो के वदी चातूए छे अने तेथी रमती वक्ते के दोडती वक्ते रमत्वीर छे ते जमीन पर लपशी पड़तो होतो ना तेनू एक जरीजन छे केनू बूट ने जमीन वजेनू खर्षन बड़ वदी चाय जेना कारणे रमत्वीरो छे तेने कोई जातनू सारीलिक नुक्षान ना थाई तेटला मा तेयार पछीनो प्रश्ण साथ के एक बाल एक हलका बोक्स ने धको मारवो छे अने सीमा ने तेज भोई तड़िया पर एक भारे बोक्स ने धको मारवो छे तो कोण वधारे बड़ लगाड़ू पड़ से अने सा माटे तोहीं तमे वीचारी शको के जो हलकू बोक्स होई के जेनू वजन साओ ओछ हुँछे ते जमिनना संपर्कमा होई भोई तड़ियाना संपर्कमा होई तो तेमना वच्चेनू जोडान छे ते ओछ हुँवई छे टेकराओ अने खाडाओ तेमा ओछा भरा एला ओछे तमने जोडान नी व्याक्या जे गयालेक्चर मा आपने समझेली के सपाटीनी अनी अमित्ता एल्लेके खडबचडा पन। जेना कारने जे जोडान छे तो वदू होई तो कर्षण बढ़ वदी जाए अने जोडान ओछू होई तो कर्षण बढ़ घटी जाए तो ही ओचा वजनवाडो बोक्स के जेने एक बाल धको मारे छे तेनू जोडान छे ते ओचू अशे जेना कारने ते ओचा बढ़ थी बोक्स ने धको मारी शक्षे परन्तु सीमाने भारे बोक्स ने धको मारवा माटे वधारे बढ़नो उपियोग कर्वो बढ़ छे सा कारणे केम के भोई तडिया साथे तेनु जोडान छे ते वधी जाई छे अने तेना कारणे वधारे दबान उद्भवे छे अने वधू घर्षण लागवाना सिमा ने फोतानी वधारे उर्जा सक्ती नो उप्योग करव पड़ से एकले के वधारे बल्लगाडवु पड़ से तोहीं जोए तो के सीमाने वधारे बल्लगाडवु पड़ पड शे ओवे तमें ते सम्झी गया सांवाटे। कारण के भारे बोख्षनू वजन एलले के बढ वधू ओए छे अने तेथी ते वधू जोर्धी बोई तडियाने दबावे छे एटले के बोई तडिया पर वधू दबान लगाडे छे अने जिनाली दे वधू कर्षन उद्वावतू ओए छे अने तेथी सीमाने भारे बोख्षने धको मारवा माटे वधू बढ लगाडवू पर्षे त्यार पचे आपाटने सल लगन तमने अही एक जोड़कू आपेलू छे जेनो तमे जवाब मेडवाना प्रयत्न कर जो बाकी आवता लेक्षन नी अंदर आपने तेना जवाबो मेडवीशू अने छता पण जो तमने कोई प्रष्ण थतो होए तो नीचे कोमेट बोक्स मा जणाओ जो अही पन आ जोड़का ना जवाब छे तेनीचे तमे कोमेट बोक्स मा जड़ाओ जो त्यार पठीना स्वाध्याईना प्रष्णों छे चे आपने आवता लेक्ष्यन नी अंदर तेने समझेशू तेनक्यू